Hello student, welcome to ecowithshubhamsir, जहां पढ़ते हैं आप Economics बहुत ही अलग अंदाज में। तो कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो रोमेश चंद्र दत्त। उससे पहले मैं आपको बता दूं, आपके पास एक नोटिस आया होगा जिसमें आपके इंटरनल बहुत जल्दी हो जाएंगे। तो सबसे पहले तो आप ये नोट कर लीजिए कि आपके तीन यूनिट एग्जाम में आएंगे, जो आपके इंटरनल्स होंगे उसमें तीन यूनिट और फोर्थ यूनिट के जो भी टॉपिक मैं पढ़ा दूंगा उतना आपका कोर्स में आएगा। तो बहुत ही सब अच्छे से कर लेना। हम यहाँ पर तीन यूनिट लगभग लगभग कंप्लीट कराई देंगे जब तक। उसमें यही कहा गया है कि आपकी एक्स्ट्रा क्लास लेके जैसे भी कराना है कोर्स कंप्लीट करा दीजिए, तो मैं आपका कोर्स अच्छे से कंप्लीट करा दूंगा। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रोमेश चंद्र दत्त। तो देख लेते हैं इस टॉपिक को, बड़ा ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत सिंपल सा है। तो रोमेश चंद्र दत्त जो थे उनका जन्म कहाँ पर हुआ? उनका जन्म कोलकाता में एक बंगाली ब्राह्मण परिवार में हुआ था, 1848 में हुआ था। कितने हुआ था? 1848 में हुआ था, कोलकाता के एक बंगाली ब्राह्मण परिवार में हुआ था। ये पढ़ाई लिखाई में शुरुआत से ही अव्वल रहे थे और इन्हें 1869 में भारतीय सिविल सेवा में चुना गया था और सन 1871 से 1870 1882 तक ये बंगाल के विभिन्न जनपदों में प्रशासनिक अधिकारी के पद पर रहे हैं और अंत में ये कमिश्नर के पद तक पहुंचे और कौन से में 1897 में कमिश्नर के पद से सेवा मुक्त हुए, मतलब कि रिटायर हो गए। 1870 वो 1897 में रिटायर हो गए। किस पद पर थे? तो कई बार पूछा जा सकता है कि रोमेश चंद्र दत्त कौन से पद पर रिटायर हुए थे? वो कमिश्नर के पद पर रिटायर हुए थे। उसके बाद इन्हें 1899 में भारतीय कांग्रेस भारतीय कांग्रेस के अध्यक्ष चुना गया। कितने में चुना गया? 1899 में। इन सनों को याद रखना क्योंकि ऑब्जेक्टिव में ये सन पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद इनको कहाँ कितने कितने में चुना गया था? 1899 में भारतीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। उसके बाद देख लेते हैं हम उसके बाद क्या क्या चीज़ें हैं। उसके बाद सन 1900 में ये इंग्लैंड चले गए थे और इंग्लैंड में इन्होंने लंदन विश्वविद्यालय में इतिहास के आचार्य नियुक्त हुए और उन्होंने वहाँ पर एक ग्रंथ लिखा था, मतलब एक बुक लिखी थी, जो कि क्या बुक का नाम था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है बुक का नाम, इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ठीक है। ये इनकी पहली बुक थी और सबसे फेमस बुक थी। इन बुक में दो पार्ट से, मतलब इसके दो खंड थे। कौन कौन से खंड थे? एक खंड था जिसमें ब्रिटिश शासन का प्रारंभिक काल दिखाया गया। क्या दिखाया गया है? ब्रिटिश शासन का प्रारंभिक काल। और जो सेकंड पार्ट था उसमें दिखाया गया है विक्टोरियन शासन। देखिए जो फर्स्ट पार्ट रहा वो क्या रहा? द अर्ली ब्रिटिश रूल दिखाया गया उसमें, मतलब कि ब्रिटिश शासन का प्रारंभिक काल दिखाया गया और जो दूसरा भाग था उसमें विक्टोरियन एरा दिखाया गया, मतलब कि विक्टोरिया का शासनकाल दिखाया गया। ये इस, इनके दो पार्ट थे इनकी मेन बुक के, ये उनकी पहली बुक थी। कौन सी बुक थी? पहली बुक। सेकंड बुक इनकी क्या रही है? जो सेकंड बुक थी वो थी फेमिनिस्ट इन इंडिया। दूसरी बुक क्या थी? फेमिनिस्ट इन इंडिया। और इसमें क्या बताया गया है? इसमें कृषि और कृषक के बारे में बताया गया है, उनके बारे में चिंता जताई गई है, चिंता के बारे में इन्होंने अच्छे से वर्णन किया है। इनकी जो विचार थे वो राष्ट्रीयवादी विचार थे। कैसे विचार थे? राष्ट्रीयवादी विचार थे, तो इसलिए स्वतंत्रता में भी इनके बहुत सारे कार्य माने जाते हैं। इनकी जो तीसरी बुक आई थी वो थी India in the Victorian age. क्या था? बहुत फेमस हुई थी ये इनकी book India in the Victorian Victorian age. अब देखिए तीन बुकें, एक बुक क्या थी? Economic history of India, second book feminist in India and third book India is the Victorian age. ये इनकी तीन बुकें थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट थी। ये हमने शुरुआत में इनका छोटा सा बहुत ही सिंपल वे में देख लिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये चीज़ें थी कि इन्होंने कौन से सन में क्या क्या किया, और क्योंकि देखिए ये बहुत एक क्या कहते हैं ब्रिलियंट स्टूडेंट रहे हैं और सिविल सेवा में भी रहे थे, तो इसलिए इन पर थोड़ी सी गौर ज़्यादा देना चाहिए आपको इनके जो सन में था। ठीक है, कमिश्नर भी बने थे, तो इन चीज़ों पे ध्यान देना कि ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। अब देख लेते हैं इनके आर्थिक विचार किस प्रकार के थे। आर्थिक विचार इनके कैसे थे कि ये भारतीय कृषि के लिए इन्होंने बहुत जोर दिया, मतलब कि इंडियन एग्रीकल्चर पर इन्होंने बहुत ज़्यादा जोर दिया। उसके बाद इसका इनका जो सेकंड विचार था वो था उद्योगों के पतन पर, मतलब कि जो इंडस्ट्रियल एरिया है, उन्होंने कहा कि जो इंडस्ट्रियल आपका मार्केट है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है, वो डूबता जा रहा है उस एरिया में। अब एक चीज़ ध्यान देना, मैंने एक ये लाइन यहाँ पर लिखी है और ये आप सभी में लिख सकते हो, जितने भी आपने अभी तक इकोनॉमिक थॉट पढ़े हैं सब में आप ये लाइन लिख सकते हो। क्या लाइन लिख सकते हो कि भारत के संबंध में उस समय की परिस्थिति को ध्यान में रखते हुए रमेश चंद रोमेश चंद्र दत्त ने जो विचार दिए वो महत्वपूर्ण थे। मतलब कि ये जो विचार है ना, ये उस समय की स्थिति के अनुसार है, किस समय की, ये जिस समय की ये थे, ठीक है, ये आज की स्थिति के अनुसार नहीं है। तो ये लाइन आपको हर किसी में लिख लेनी चाहिए। मैंने आप सभी को पहले बताया था, मैं यहाँ पे हिंदी में करा रहा हूँ, इंग्लिश वालों को मैं इंग्लिश में पीडीएफ भेजूंगा। यहाँ समझा दिया है, जिस तरह मैंने यहाँ समझाया है इसी टाइप से इंग्लिश में वहाँ पर आपको पास पूरे नोट्स होंगे इंग्लिश वाले, उससे आप अपने नोट्स बना लेना। और यहाँ पे मैंने बता दिया है कि मेन मेन चीज़ें क्या है, तो उसी तरह से मेन मेन चीज़ें उसमें ऐड कर लेना, ठीक है। इंग्लिश वालों को कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे बता देना, मैं उनके लिए और चीज़ें भी देख लूँगा, फिर कुछ और अच्छे से किया जाए, ठीक है। आगे देखते हैं, उद्योगों का पतन था, मतलब कि इंडस्ट्रियल जो मार्केट है वो अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, ख़त्म होती जा रही है। उसके बाद तीसरा था कि भारत की निर्धनता, ये तो पहले भी हमने पढ़ा है कि भारत की भारत के लोग निर्धन होते जा रहे हैं। उसके बाद थी भारत की भौगोलिक स्थिति, जो आपकी भारत है भारत है उसकी भौगोलिक स्थिति के बारे में, और ये एक मेन विचार था जो थी मालगुजारी, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे कि मालगुजारी क्या होती है। इस तरह हमारे निर्धनता का उपचार, कि निर्धनता का उपचार कैसे होगा, और गैर विकास व्यय, इसके बारे में उन्होंने बताया था। अब देख लेते हैं हम एक एक करके, छोटा छोटा देखते हैं। देखो मैंने जो ये नोट्स बनाए ये अपने आपके शॉर्ट्स में बनाए हैं। शॉर्ट में नोट्स मतलब है इसमें मेन मेन चीज़ें हैं, तो आप तो इसे बड़े आराम से अपनी बुक के बुक के अकॉर्डिंग, इंग्लिश वालों के लिए इंग्लिश में पीडीएफ भेजी है और हिंदी वालों के लिए हिंदी के पास बुक है ही, तो वहाँ से आप बड़े आराम से इसको क्या कर सकते हो, बढ़ा सकते हो, बहुत सारी चीज़ें बढ़ा सकते हो, ठीक है। ये तो सिर्फ आपके लिए सिर्फ शॉर्ट नोट है जिससे कि आपको मेन मेन चीज़ें पता चल जाए कि मेन मेन है क्या। अब देख लेते हैं एग्रीकल्चर में। एग्रीकल्चर में इन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई कि जो कृषि की दशा है वो सुधारी जानी, सुधर नहीं रही है। तो इन्होंने बताया कि इसको सुधारने के लिए क्या करना चाहिए, कि क्या करना चाहिए किसान किसानों को जो कर है। अब देखो एक मेन चीज़ है जो देखो हमने इससे पहले कई सारे पढ़ लिए हैं, जैसे कि आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पढ़ा था, कौटिल्य पढ़ा था और आपका दादा भाई नौरोजी पढ़ा था। उन सब में ना एक मेन चीज़ होती है, मेन चीज़ मतलब कि एक मेन पॉइंट है। जैसे कि आपका दादा भाई नौरोजी थे, उन्होंने ड्रेन थ्योरी पर ज़्यादा जोर दिया था, मतलब कि जो ड्रेन हो रहा है हमारे देश से बाहर जा रहा है उस चीज़ पर। अब इनकी भी ना एक पॉइंट है इनके पूरे विचार में, इनके पूरे विचार में ये किसके बारे में बात करते हैं, जो टैक्सेशन है ना, मतलब करारोपण, उसके बारे में बात करते हैं। तो हम इनके सभी विचारों में ये चीज़ें बार बार देखेंगे कि टैक्सेशन को लाएंगे। जैसे कि यहाँ पर क्या दिया गया है, रमेश चंद्र के विचार विचार का था कि जब तक भारतीय कृषि की दशा नहीं सुधरती तब तक देश में आर्थिक उन्नति नहीं होगी। इन्होंने कहा कि भाई जब तक कृषि की दशा नहीं सुधरती तो आर्थिक उन्नति तो हो नहीं सकती। और सिंपल सी बात है, भारत किसानों का देश है, ये उस टाइम बहुत कहा जाता था और आज भी कहा जाता है। आपने देखा है कि पॉलिटिशियन जो बहुत सारे नेता लोग होते हैं वो यही बोल बात बोलते हैं कि भारत किसानों का देश है, किसानों का देश है। तो भारत किसानों का देश है। और इन्होंने क्या करा कि किसानी को मतलब कृषि को सीधा सीधा किससे जोड़ा, उद्योगों से जोड़ा। किस किस से जोड़ा, उद्योगों से, लघु और कुटीर उद्योग से जोड़ा। और इन्होंने कहा कि अगर कृषि का सुधार होगा तो जो आपके उद्योग हैं उनका खुद से ही विकास हो जाएगा। और इन्होंने कुछ बातें बताई थी कि कैसे कैसे बताया था, मैंने बताया ना कि ये किस चीज़ पर बात करें, टैक्सेशन पे। तो इनका मेन जो था, मेन पॉइंट था वो था भूमि कर में कमी करना, कि जो भूमि कर है मतलब जो आपका टैक्सेशन लिया जा रहा है उसमें जैसे कि लगान वगैरह, वो क्या करें, उसमें कमी करो, सिंचाई का प्रबंधन करो और भूमि में बंदोबस्त करो। ये सारे इनके मेन टॉपिक, मेन पॉइंट्स थे। और ये आप और भी देख सकते हो, बहुत सारे और भी होंगे, ठीक है। औद्योगिक के पतन पर प्रकाश, औद्योगिक पतन पर हम प्रकाश देखेंगे कि औद्योगिक के पतन पर क्या प्रकाश था। सिंपल सी बात थी कि इन्होंने बताया कि भाई जो लघु उद्योग और कठोर उद्योग है उसमें क्या कर रहा है। देखो जो ईस्ट इंडिया कंपनी आई, मैंने पहले भी चर्चा की है इस बारे में जब हमने कौटिल्य पढ़ा था, भीमराव अंबेडकर पढ़ा था, कि ईस्ट इंडिया कंपनी किस लिए आई थी, यहाँ पर व्यापार करने के लिए आई थी। क्या करने के लिए आई थी, व्यापार करने के लिए। वो क्या कर रहे थे, वो हमारा रॉ मटेरियल हमसे ले जाकर उसका ही सामान बनाकर हमको बेच रहे थे। अब देखो हमारा रॉ मटेरियल कोई व्यक्ति ले गया, दूसरे देश में, और वहाँ से कुछ बनाकर वापस ले आया। वहाँ से कुछ बनाकर क्या हुआ, वो वापस ले आया और हमको ही दे दिया। अब ये यहाँ पर जो दुकानें थी, हमारे देश में जो दुकानें थी जो सामान बेच रही थी, तो वो तो सिंपल सी बात है, वो धीरे धीरे क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। तो इन्होंने यही बात करी कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो भारत ही आकर व्यापार करना था और यहाँ उद्योगों का, धंधों का पतन कर रहे थे। तो वो हमारा क्या कर रही थी, यूज़ कर रही थी, हमारे ही मटेरियल का यूज़ कर कर हमें ही क्या कर रही थी, कंगाल कर रही थी। और यही पॉइंट, यही सेम पॉइंट किस में आ जाएगा, ये हमारी निर्धनता में आ जाएगा। किस में आ जाएगा, निर्धनता में। यही सेम पॉइंट। भारत की निर्धनता क्या है कि उन्होंने यही चीज़ कही कि अंग्रेज अंग्रेज ने भारत के लोगों पर क्या करा, आवश्यक रूप में करारोपण किया, मतलब कि अनावश्यक रूप में करारोपण किया, मतलब कि अंधाधुन क्या लगाया, टैक्स लगाया, आपका क्या कहते हैं उसे, लगान लगाया। और क्या इन्होंने एक उदाहरण भी दिया कि जो ब्रिटेन और आयरलैंड है, ब्रिटेन और आयरलैंड की तुलना में भारत की जो करदाता है वो 40% अधिक है, मतलब करदाता का जो जो टैक्सेशन है वो 40% ऊंचा है, 40% अधिक है। तो ये सरकार की नीति उस टाइम की ख़राब थी, जिससे कि हमारा किसान क्या हो रहा था, गरीब होता जा रहा था। बहुत सिंपल बात है, ये आपने पहले भी पढ़ा है, मैं आपको ये सारी चीज़ें पहले भी समझा चुका हूँ, किसमें, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर में और कौटिल्य में। भारत की भौतिक स्थिति किस प्रकार थी, ये इन्होंने भारत की भौतिक स्थिति को किसमें बताया, India in a Victorian age. तो इन्होंने वही विक्टोरिया वाले काल के बारे में बताया है कि उस समय हमारा क्या हाल था। तो उस समय हमारा क्या हाल था कि प्रति व्यक्ति हमारे कितनी थी, तीस रुपये मात्र थी, मतलब कि बहुत ज़्यादा कम थी। और कुछ कुछ समय पर क्या हो जाता था कि अकाल पड़ जाते थे, क्योंकि हम पैसा था नहीं, तो थोड़े थोड़ी देर बाद, थोड़े थोड़े समय बाद अकाल पड़ जाते थे। कुव्यवस्था थी, मतलब कि बेकार व्यवस्था थी बिल्कुल। रोकथाम के लिए सरकार कोई प्रयत्न नहीं कर रहा था, कोई भी प्रयत्न सरकार का था ही नहीं, क्योंकि सरकार तो उस टाइम कितनी थी, अंग्रेजों की थी। और अंग्रेज़ क्या कर रहे थे, अंग्रेज़ तो हमको खोखला ही कर रहे थे, ठीक है। संस, हमारे ही संसाधनों का देश में आकर, हमारे ही देश के संसाधनों का उपयोग कर कर जो अंग्रेज़ थे वो किसका हित कर रहे थे, अपना हित कर रहे थे। और हमारे लिए क्या कर रहे थे, हमारे लिए कुछ नहीं कर रहे थे, हमारा बैंड बजा रहे थे, सीधी सीधी बात, ठीक है। तो इन्होंने बहुत सीधी सीधी बात बताई कि अंग्रेज क्या कर रहे थे, हमारा ही संसाधन का यूज़ कर कर हमको ही क्या कर रहे थे, खोखला करते जा रहे थे, यही चीज़ कही है। अब देखिए, अब आता है माल गुजारी सम, संबंधित विचार। ये मेन चीज़ है, आपसे पूछा भी जाता है अलग से, जो इसमें एक छोटा क्वेश्चन बन भी आता है कि आपके दत्त जी के मालगुजारी संबंधित विचार को बताइए। तो मालगुजारी का मतलब होता है, इंग्लिश में भी मालगुजारी लिखा रहता है, तो मालगुजारी का जो मतलब होता है वो होता है लगान या भूमि। क्या होता है, लगान या भूमि, तो भूमि कर। तो लगान या भूमि कर कोई मालगुजारी कहते थे। तो दत्त ने दत्त जी ने क्या कहा कि भाई मालगुजारी की नीति पर बिल्कुल आलोचना करी, बिल्कुल सीधे आलोचना करी। वो कहते थे कि मैं इससे संतुष्ट नहीं हूँ, मुझे ये अच्छा नहीं लगता, जो भी है। ये क्या कर रहा था, किसानों को गरीब कर रहा था और उन पर क्या डालता था, उन पर जोर डालता था, क्योंकि किसानों से वो क्या लेते थे, कर लेते थे, भूमि कर लेते थे, लगान लेते थे। जो आपने काफ़ी पिक्चरों में भी देखा, जैसे कि फेमस थी पिक्चर एक लगान, तो वो क्या करते थे, अंधाधुंध लगान लगाते थे। ये लगान जो था बहुत ज़्यादा था और कष्टदायक भी था। तो ये कष्टदायक था, लोग बाग इसका कष्ट नहीं सह पाते थे और अपने आप को क्या कर लेते थे, किसान अपने आप को मार लेते थे। और इन्होंने बताया, इन्होंने एक सुझाव दिया कि भूमि कर के लिए, कि भूमि कर के लिए इन्होंने ये सुझाव दिया कि आपको अगर भूमि कर लगाना है तो कर छः परसेंट से अधिक नहीं होना चाहिए। इस और जो एक कर प्राप्त हो इसका ही क्या किया जाए, इसी कर का उपयोग किया जाए लोगों के हित के लिए। सिंपल सी बात है, मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, अगर रोड टैक्सेस लिया जा रहा है तो हमारे लिए अच्छी सुविधा वाली रोड बननी चाहिए। इस तरीके से अगर वो भूमि कर ले रहे हैं तो किसानों के लिए हित में खर्चा भी करें, उनका ही हित करें। ये जो टैक्सेशन होता है वो हम हम ही पैसे देते हैं और किस लिए देते हैं कि उसकी अपनी सुविधा के लिए देते हैं। जैसे कि मैंने पहले ही बताया, ये जो मेन इनके विचार थे वो लगभग लगभग कैसे कैसे थे। मान लीजिए कि थोड़ी सी बात ले लीजिए आप किनकी, दादा भाई नौरोजी की, नौरीजी नौरोजी की, और किसकी बात ले लीजिए आपकी कौटिल्य की, और आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की। मतलब कि एक मान लीजिए कि कुछ उन उनके सबके विचार इन इनमें भी दिखते हैं। और यही इनका था कि भाई लोगों का हित होना चाहिए, जो टैक्सेशन होता है उसका सही उपयोग होना चाहिए, जैसे कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भी यही बात कही थी। तो ये आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा क्योंकि ये आप पहले ही सारी चीज़ें पढ़ चुके हो, बड़े आराम से आप बता दोगे। ठीक है, इसमें आपके क्या हो जाते हैं, फिर आ जाता है ये गैर विकास व्यय। गैर विकास व्यय में भी इन्होंने वही चीज़ बताई है कि टैक्सेशन जो है वो गलत तरीके से लिया जा रहा है, टैक्सेशन का कोई रूप नहीं है, जो पैसा लिया जाता है उसका कोई यूज़ नहीं किया जाता, ये सारी चीज़ें इन्होंने बताई है। और साथ ही साथ जो निर्धनता के उपचार बताए इन्होंने, उसमें भी इन्होंने क्या क्या चीज़ें बताई है। इन्होंने तीन चार उपचार दिए थे। तो उपचार में इनका एक था कि भाई जो कठोर उद्योग हैं या छोटे उद्योग हैं उनको क्या करना चाहिए, उनका विकास करना चाहिए। तो मतलब सीधी सी बात है जो आजकल भी चल रहा है, आजकल क्या चल रहा है कि जो इंडस्ट्रियल एरिया है उसका उद्धार करो, उसमें उनकी हेल्प करो, जिससे कि सिंपल सी बात है हमारा अगर इंडस्ट्री चलेगी तो हमारा ही क्या होगा, फ़ायदा होगा। इन्होंने सिंचाई के बारे में कहा कि सिंचाई के जो संसाधन है उस पर बढ़ावा कीजिए, उसके बारे में सोचिए। सरकार का जो व्यय है उसमें उसको मतलब कि सुधारिए, मतलब सरकार का व्यय का मतलब है जो टैक्सेशन वगैरह मिले उसका उपयोग किसमें हो, हमारे ही हित में हो। ये सारी चीज़ें उन्होंने बताई थी। और भारतीय जो धन है वो भारत में ही रहना चाहिए, देश के बाहर नहीं जाना चाहिए। जैसे कि हमारा नौरोजी ने बताया था कि ड्रेन ड्रेन नहीं होना चाहिए हमारे धन का, धन का रॉ मटेरियल किसी का भी ड्रेन नहीं होना चाहिए। ये इन्होंने कुछ उपचार दिए थे, बड़े आराम से आप लिख सकते हो, ठीक है। आज हमने ये करा दिया, कल को और मैं कोशिश करूँगा कि आज ही रात को एक दूसरी भी डाल दूँ, ये मैं सुबह के टाइम अपलोड कर दूंगा अब, और आज रात को ही मैं सोच रहा हूँ दूसरा भी एक करा कर आपको डाल दूँ, ठीक है। तो अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जब तक पढ़ते रहिए और हमसे जुड़े रहिए। धन्यवाद।